Hello friends, knitting and crochet by Neenu में आपका वेलकम है। तो आज हम एक बॉर्डर बनाने जा रहे हैं। बॉर्डर ही बिल्कुल आसान सा बॉर्डर है, पर बॉर्डर की लुक इतनी प्यारी आ रही है ना, डबल निट बाडर है। हमारा जो बॉर्डर है उसकी लुक आएगी जैसे हम double Border बुनते हैं ना वैसे, पर हम बॉर्डर बुनेंगे बिल्कुल सिंगल तरीके से और लुक आएगी डबल। तो वो कैसे, तो फिर ये हम स्टार्ट करते हैं आज की video जिसमें हम बॉर्डर बनाने जा रहे हैं, जो कि हम बनाएंगे सिंगल पर लगेगा double Border. तो इसके लिए आपने हम फंदे डाल लेने हैं। फंदे जो डालेंगे वो आपने सिंगल थ्रेड से डालने हैं, सिंगल थ्रेड से फंदे डालने हैं। आप ये फंदे डाल सकते हो किसी भी तरह से, सिर्फ एक सिंपल फंदे डाल लेने हैं सिंगल थ्रेड से। हमने यहाँ पे इस double Border को बुनने के लिए कहीं भी हमने कोई फंदों को निकालना नहीं है, कहीं कोई फंदा उठाना नहीं है, कुछ भी नहीं करना, सिंपल सीधा उल्टा बुनेंगे और हमारा double Border बनकर तैयार हो जाएगा। वो कैसे, तो वो तो अगर आप आगे video देखोगे तभी पता लगेगा ना। तो फिर ऐसे सीधे फंदे डाल लीजिए। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज प्लीज कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए और उसे ऑल पर क्लिक कीजिए तो आपके, आपको आने वाली video का नोटिफिकेशन मिल जाए। तो हम आगे अपने पैटर्न की फर्स्ट रो, हमने सिंपल फंदे डाल लिए, फर्स्ट रो पे हम आ गए। आपके यहाँ पे फंदे सीधे दिखाई दे, उल्टे दिखाई दिए, वो आपको इससे कोई मतलब नहीं। तो जो फर्स्ट रो हमने डालनी है, यहाँ पे फर्स्ट फंदे को हमने सीधा निट किया, धागे को अपनी तरफ किया, एक फंदे को बिना बुने उतारा, धागा पीछे किया, एक फंदा सीधा। ये देखिए, एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ, एक फंदा बिना बुने उतारा, फिर धागे को पीछे ले गए, एक फंदा सीधा। पूरी रो हमने एक फंदा सीधा बुनाना है और जो दूसरा फंदा उसको हमने बिना बुने उतारना, पर धागा अपनी तरफ लेके आना है, ये आपने ध्यान रखना है। फिर देखिए सीधा बुना, धागे को अपनी तरफ ले आए, एक फंदा बिना बुने उतारा, फिर धागे को पीछे ले गए, सीधा फंदा, फिर धागा अपनी तरफ लेके आए, फंदे को बिना बुने उतारा, धागा पीछे ले गए, सीधा फंदा, फिर धागा अपनी तरफ लेके आए, एक फंदा बिना बुने उतारा, धागे को पीछे ले गए, सीधा फंदा बुना। पूरी रो में हमने सीधी रो डालनी है, सीधे फंदे बुनना है, एक फंदा हमने सीधा बुनना है, एक फंदा बिना बुने उतारना है। जो फंदा हम बिना बुने उतार रहे हैं उसके लिए हम धागे को अपनी तरफ लेके आए हैं, बिना बुने उतार रहे हैं, धागे को फिर पीछे लेके जा रहे हैं, फिर हमने सीधा बुनना है। अगर आप इसी तरह से ये रो डालोगे तभी आपका बॉर्डर डबल निट जैसा दिखाई देगा। तो ये आप ध्यान से देखना, बिल्कुल भी video को स्किप मत करना, तभी आपको ये वाला बॉर्डर समझ में आएगा। सिर्फ हमारी तीन या चार रो आपको देखनी पड़ेंगी, उसके बाद तो उसमें कुछ भी नहीं है। ये देखिए हमने एक फंदा बुना, धागा अपनी तरफ किया, एक फंदे को बिना बुने उतारा, धागा पीछे। अब लास्ट में हमने देखिए क्या करना है, जो लास्ट में हमारा फंदा रह गया तो इसको हमने सीधा निट कर लेना है। ये देखिए लास्ट वाले फंदे को भी हमने सीधा निट करना है। तो सीधा निट कर लिया। अब हम आगे सेकंड रो। सेकंड रो भी आप जरा ध्यान से देखिए, क्योंकि आपको ये रो सारी ध्यान से देखनी पड़ेगी, तभी आपको ये बॉर्डर आपका बन के आएगा। तो ये देखिए, जो हमने सीधा फंदा बुना था उसको हमने बिना बुने उतार लिया फर्स्ट फंदे को, ठीक है। फर्स्ट फंदे को हमने बिना बुने उतारा, फिर सेकंड फंदे को भी हमने बिना बुने उतार लिया। अभी इस रो में हम उल्टा फंदा बुन रहे हैं। उल्टा फंदा बुनेंगे, धागे को पीछे ले जाएंगे, फिर धागे को आगे लेके आएंगे। उल्टा फंदा बुना हमने, एक फंदा उल्टा बुना, धागे को पीछे ले गए, एक फंदा बिना बुने उतारा, फिर धागा अपनी तरफ लेके आए, फिर एक फंदा हमने उल्टा बुना, धागे को पीछे ले गए, एक फंदा बिना बुने उतारा, जैसे हमने फर्स्ट रो डाली थी सेम वैसे ही, पर यहाँ पे हम फंदा उल्टा बुन रहे हैं, सीधा नहीं बुन रहे। उल्टा फंदा बुना, धागे को पीछे ले गए, एक फंदा बिना बुने उतारा, फिर उल्टा फंदा बुना। ये उल्टा फंदा हम कौन सा बुन रहे हैं, जो हमने फर्स्ट रो में सीधा फंदा बुना था वही फंदा हम फिर से बुन रहे हैं। जो फंदा हमने पिछली बार बिना बुने उतारा था उस फंदे को हम इस रो में भी बिना बुने उतार रहे हैं। ये देखिए, फिर हमने उल्टा फंदा बुना, धागे को पीछे ले गए, ये हमने एक फंदा बिना बुने उतार लिया, फिर धागे को अपनी तरफ ले आए, एक फंदा हमने उल्टा निट किया, धागे को पीछे ले गए, एक फंदा बिना बुने उतार लिया, धागा अपनी तरफ, उल्टा फंदा बुना, धागा पीछे ले गए, बिना बुने उतार लिया, धागा अपनी तरफ, उल्टा फंदा बुना, धागा पीछे ले गए, बिना बुने उतार लिए, फिर धागा अपनी तरफ, लास्ट वाले फंदे को फिर हमने उल्टा बुन लिया। अभी हम आ गए थर्ड रो। थर्ड रो हमने सेम वैसे बुननी है जैसे हमने फर्स्ट रो बनाई थी, सेम वैसे ही। फिर देखिए हमने सीधा फंदा बुना, धागे को अपनी तरफ, एक फंदा बिना बुने उतारा, धागा पीछे ले गए, फिर हमने सीधा फंदा बुन लिया। ये देखिए, धागा अपनी तरफ, एक फंदा बिना बुने उतारा, फिर धागा पीछे ले गए, एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ, एक फंदा बिना बुने उतारा, फिर धागा पीछे ले गए, एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ, एक फंदा बिना बुने उतारा। ऐसे ही हमने पैटर्न की थर्ड रो डालनी है जैसे हमने पैटर्न की फर्स्ट रो डाली थी। फर्स्ट रो और थर्ड रो सेम डलेंगी, फोर्थ रो और सेकंड रो जैसे हमने डाली थी वैसे डालेंगे। ये हमारे, ये देखिए, ये रो भी हम वैसे डाल रहे हैं जैसे हमने फर्स्ट रो डाली थी, सेम वैसे ही। एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ, एक फंदा बिना बुने, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ, एक फंदा बिना बुने, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ, एक फंदा बिना बुने। लास्ट में देखिए फिर हमारा फंदा एक सीधा आएगा जिसको कि हम बुनेंगे। ये देखिए अभी हम आ गए फोर्थ पे। फोर्थ रो भी हमने सेम वैसी डालनी है जैसे हमने पैटर्न की सेकंड रो डाली थी। यहाँ पे हम फर्स्ट फंदे को बिना बुने उतार रहे हैं, सेकंड फंदे को भी हम बिना बुने उतार रहे हैं। ये देखिए, फिर धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा निट किया, धागा पीछे, एक फंदा सीधा। सेम ऐसे जैसे हमने सेकंड रो डाली थी वैसे ही हमने फोर्थ रो डाल लेंगे। यही फोर्थ रो डालने के बाद आपका बॉर्डर नीचे से डबल निट हो जाएगा, जैसे कि हम डबल निट बॉर्डर बनाते हैं। इसके बाद आपने एक उल्टा और एक सीधे का इस पे बॉर्डर बना लेना है। उल्टा सीधा ये देखिए, जैसे आप इस पैटर्न को बनाओगे वो उल्टा सीधा आपको अपने आप दिखाई देगा कि कौन सा फंदा सीधा और कौन सा उल्टा बुनना है। तो इस बॉर्डर पे आप उल्टा सीधा ही आपका पैटर्न बनेगा, क्योंकि हमने स्टार्टिंग से एक सीधा और एक उल्टा ही डाला ना, तो ऐसे ही हमारा ये पैटर्न बनेगा। अगर आपने दो दो फंदों का बनाना तो उसके लिए मैं video अलग से लेके आऊंगी। तो इसमें हमें यही हमारा बॉर्डर बनेगा, एक सीधा और एक उल्टा। ये देखिए हम लास्ट में आ गए, लास्ट में भी हमने ये देखिए एक फंदा फिर उल्टा बुन लिया। बस इसके ऊपर अब हमने ऐसे ही, अब हमने कुछ भी नहीं करना, एक सीधा एक उल्टे का बॉर्डर बुन लेना। ये देखिए जो फंदा सीधा दिखाई दे, दे रहा है उसको सीधा और जो उल्टा दिखाई दे रहा है उसको उल्टा। ये देखिए इस रो में अब हम सारे के सारे फंदे बुनेंगे। ये हमारा सीधा, धागा अपनी तरफ करके ये उल्टा, धागा पीछे ये सीधा। इस रो में ये हमारे फिफ्थ रो है, फिफ्थ रो में अभी सभी फंदे हम बुनेंगे। इसके बाद ऐसे ही आपने इस पे एक उल्टा एक सीधा दोनों साइड से बुनते हुए बॉर्डर बना लेना है। तो मैं ऐसे इस पे बॉर्डर बना लेती हूँ। तो बॉर्डर बना के फिर हम देखते हैं इसकी लुक कैसी आ रही है। ये देखिए ये हमने इसके ऊपर बॉर्डर बना लिया। ये देखिए बिल्कुल अलग सी लुक आ रही है। ये देखिए नीचे से बिल्कुल ये देखिए double Border बुना है। ये देखिए पीछे से हमारे फंदे ऐसे आ रहे हैं तो ये हमारे पीछे ही रह जाएगा। तो ये देखिए जब आप इसको सीधा करके देखोगे तो ये देखिए हमारा बिल्कुल ही डबल निट बाडर आ रहा है और बहुत ही स्ट्रेचेबल बन के आया और नीचे से फंदे डबल है, इसलिए ये आपका बॉर्डर नीचे से जल्दी खराब भी नहीं होगा। ये देखिए और ये ना ज़्यादा टाइट बनेगा ना ये ज़्यादा खुलेगा। तो ये बॉर्डर बेस्ट है क्योंकि इसमें फंदों का खिंचाव भी नहीं रहता। जैसे नीचे से कई बार ये हम बाजू डालते हैं तो बच्चों के बाजू नहीं डलती और फंदे बहुत ही टाइट दिखाई देता, तो इस पर ये बिल्कुल भी नहीं होगा। तो बच्चों के लिए बेस्ट पार्ट है बॉर्डर, तो बच्चों के किसी प्रोजेक्ट पे डालिए। तो फिर मिलते हैं एक नई video के साथ, तब तक टेक केयर।